हरे कृष्णा, आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। प्रभु श्रीहरि की कृपा आप पर सदा सर्वदा बनी रहे। प्रभु श्रीहरि आपकी सभी मनोकामनाओं को शीघ्र ही पूर्ण करे। आज हम सुनेंगे Kartik maas की सभी कथाएं। आप इन कथा को बड़ी ही श्रद्धा भाव और प्रसन्नचित मन से सुनना और कथा शुरू करने से पहले कमेंट बॉक्स में जय श्री हरि और जय तुलसी मैया अवश्य ही लिखना और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो आइए श्री हरि के चरणों का ध्यान करते हुए हम सबसे पहले सुनेंगे कार्तिक के ठाकुर राई दामोदर की कथा। एक नगर में एक ब्राह्मण दंपति रहते थे। वे दोनों प्रतिदिन सात कोस दूर गंगा जी में स्नान करने जाते। इतनी दूर आने और जाने से ब्राह्मण की पत्नी थक जाती थी। एक दिन उसने अपने पति से कहा कि यदि हमारा एक पुत्र होता तो कितना अच्छा रहता। पुत्र के बहू आती और जब हम लोग स्नान करके वापस घर पर आते तो हमें घर पर खाना बना बनाया मिलता और बहू घर का सारा काम भी कर देती। अपनी पत्नी की इस तरह की बातें सुनकर ब्राह्मण ने कहा कि तुमने बात तो सही की है, चलो मैं ऐसा करता हूँ, तुम्हारे लिए बहू ला देता हूँ। फिर ब्राह्मण ने ऐसा कहकर ब्रह्माणी से कहा कि एक पोटली में आटा डाल दो और उसमें कुछ मोहरे रख दो। ब्रह्माणी ने ब्राह्मण के कहे अनुसार ही एक पोटली में आटा डाल दिया और उस आटे के अंदर कुछ मोहरे डाल दी और पोटली बांधकर ब्राह्मण को दे दी। ब्राह्मण उस पोटली को लेकर घर से निकल लिया। ब्राह्मण चलते चलते एक नदी के किनारे पर पहुंच गया। वहां नदी के किनारे पर उस ब्राह्मण ने बहुत सी सुंदर लड़कियों को खेलते हुए देखा। वे लड़कियां रेत में घर बनाकर खेल रही थी। मिट्टी से बार बार घर को बनाती और बार बार तोड़ती। लेकिन उनमें से एक लड़की ने कहा कि मैं अपना घर नहीं बिगाड़ूंगी, मुझे तो रहने के लिए यही घर चाहिए। लड़की की बात सुनकर ब्राह्मण मन ही मन सोचने लगा कि बहू बनाने के लिए यह लड़की उचित है। जब वह लड़की खेलकर अपने घर को जाने लगी तो ब्राह्मण भी उसके पीछे पीछे उसके घर तक चला गया। वहां जाकर ब्राह्मण ने उस लड़की से कहा कि बेटी, कार्तिक का महीना चल रहा है, इसीलिए मैं किसी के घर पर खाना नहीं खाता। मैं अपने साथ आटा लेकर आया हूँ। तुम ऐसा करो, अपनी माता से पूछकर बताओ कि क्या वह मेरे लिए आटा छानकर चार रोटियां बना देगी। यदि वह मेरा आटा छानकर रोटियां बनाएगी तो ही मैं रोटियां खाऊंगा। लड़की घर के अंदर गई और अपनी माँ को सारी बातें बताई। तब लड़की की माँ ने कहा कि ठीक है, जाकर ब्राह्मण देव से कह दो कि वह अपना आटा मुझे दे दे, मैं उससे रोटी बना दूंगी। फिर ब्राह्मण ने अपना आटा लड़की को दे दिया और लड़की ने वह आटा अपनी माँ को दिया।
जब लड़की की माँ आटा छानने लगती है तो आटे में से कुछ मोहरें निकलती है। वह सोचने लगी कि जिसके आटे में इतनी मोहरें हैं उसके घर में कितनी मोहरें होंगी। इस तरह से उसने खाना बना दिया। फिर जब ब्राह्मण खाना खाने बैठा तो लड़की की माँ ने उस ब्राह्मण से पूछा, क्या आपका कोई लड़का है और क्या आप उस लड़के की सगाई करने जा रहे हो? यह सुनकर ब्राह्मण ने कहा कि हाँ, मेरा लड़का तो काशी में पढ़ने गया हुआ है, लेकिन यदि तुम कहो तो खांड कटोरे से विवाह करके तेरी बेटी को अपने साथ ले जाऊं। तब लड़की की माँ ने कहा कि ठीक है ब्राह्मण देव। इस पर लड़की की माँ ने लड़की की खांड कटोरे से शादी करके ब्राह्मण के साथ भेज दिया। ब्राह्मण ने घर आकर कहा कि रामू की माँ, दरवाज़ा खोल, मैं तेरे लिए बहू लेकर आया हूँ। ब्राह्मण की पत्नी भीतर से ही बोली, हमारे तो कोई बेटा ही नहीं है तो बहू कहाँ से आएगी? दुनिया तो अब तक ताने मारती थी, लेकिन अब तो आप भी ताने मारने लगे हो। तब ब्राह्मण ने कहा कि तू दरवाज़ा तो खोल। जब ब्राह्मणी ने दरवाज़ा खोला तो अपने सामने बहू को खड़ी देखा। उसने बहू का स्वागत किया और आदर सत्कार के साथ अंदर लेकर आई। अब जब ब्राह्मण अपनी पत्नी के साथ नदी में स्नान करने जाता तो पीछे से बहू घर का सारा काम करके और खाना बनाकर तैयार रखती। वह उनके कपड़े धोती और रात को उनके हाथ पैर भी दबाती थी। इस तरह से बहुत दिन बीत गए। ब्रह्माणी ने अपनी बहू से कहा कि बहू, कभी भी चूल्हे की आग बुझने मत देना और मटके का पानी खत्म मत होने देना। परंतु एक दिन चूल्हे की आग बुझ गई। यह देखकर बहू घबरा गई और भागी भागी अपनी पड़ोसन के पास गई और कहने लगी कि बहन, मेरे चूल्हे की आग बुझ गई है, मुझे थोड़ी सी आग चाहिए। मेरे सास ससुर सुबह पाँच बजे से ही गए हुए हैं, वह लोग थके हुए घर पर आएंगे, इसीलिए मुझे उनके लिए खाना बनाना है। यह सुनकर पड़ोसन ने कहा कि तू तो बावरी है, यह दोनों मिलकर तुझे पागल बना रहे हैं, इनके कोई पुत्र नहीं है, ये तो निसंतान है। तब बहू ने कहा कि नहीं बहन, ऐसा मत कहो, इनका बेटा तो बनारस काशी में पढ़ने के लिए गया हुआ है। इस पर पड़ोसन ने कहा कि यह तुझे झूठ बोलकर लाए हैं, मेरी बात सच है, इनके कोई बेटा नहीं है। अब बहू पड़ोसन की बातों में आ गई और कहने लगी कि बहन, अब आप ही बताओ मैं क्या करूं। तब पड़ोसन ने कहा कि करना क्या है, जब तुम्हारे सास और ससुर आए तो जली हुई रोटियां उन्हें देना और बिना नमक की दाल बनाकर देना, खीर की कड़छी दाल में और दाल की कड़छी खीर में डाल देना। पड़ोसन ने उसे अच्छे से पढ़ा सिखा दिया। फिर जब रात को उसके सास ससुर घर पर आए तो बहू ने न तो उनका आदर सत्कार किया और ना ही उनके कपड़े धोए। जब उसके सास ससुर ने खाने के लिए कहा तो बहू ने जली हुई रोटियां लाकर दे दी। तो सास बोली कि बहू, आज यह रोटियां जली हुई क्यों है और दाल भी बिना नमक की क्यों है? तब बहू ने पलटकर कहा कि एक दिन ऐसा खाना खा लोगे तो तुम्हारा कुछ बिगड़ नहीं जाएगा। सास और ससुर को खरी खोटी सुनाकर वह फिर से पड़ोसन के पास गई और बोली कि बहन, अब बताओ मुझे आगे क्या करना है। तब पड़ोसन ने कहा कि अब तुम सातों कोठों की चाबी मांग लेना। अगले दिन बहू ने वैसा ही किया। अगले दिन जब ब्राह्मण और ब्राह्मणी गंगा स्नान के लिए जाने लगे तो बहू जिद पर अड़ गई कि मुझे तो सातों कोठों की चाबी चाहिए। तब ससुर ने कहा कि इसे चाबी दे दो और सास ने बहू को चाबी दे दी। सास ससुर के जाने के बाद जब बहू ने दरवाजे खोले तो देखा कि किसी में अन्न भरा पड़ा है, किसी में धन भरा हुआ है और किसी कोठे में बर्तन भरे हुए हैं। जब उसने सबसे ऊपर का सातवां कोठा खोला तो देखा कि शिव जी, पार्वती माता, गणेश जी, लक्ष्मी माता, पीपल पथवारी, कार्तिक के ठाकुर, राई दामोदर, तुलसी जी का बिडवा, गंगा जमुना और तैतीस करोड़ देवी देवता सभी वहां पर विराजमान है। वहीं पर एक लड़का चंदन की चौकी पर बैठा हुआ है और माला से जाप कर रहा है। यह सब देखकर उसने लड़के से पूछा कि तुम कौन हो? तब लड़का बोला कि मैं तुम्हारा पति हूँ और अभी दरवाज़ा बंद कर दो, जब मेरे माता पिता आएंगे तभी दरवाज़ा खोलना। यह सब देखकर बहू बहुत खुश हो गई और सोलह श्रृंगार करके सुंदर वस्त्र पहनकर अपने सास ससुर के वापस घर पर आने का इंतजार करने लगी। उसने अपने सास और ससुर के लिए अच्छे अच्छे पकवान बनाए। फिर जब शाम को उसके सास और ससुर घर पर आए तो बहू ने उनका खूब आदर सत्कार किया और प्रेम पूर्वक उन्हें खाना खिलाया और हाथ पैर दबाने लगी। पैर दबाते दबाते बहू ने कहा कि माँ, आप इतनी दूर गंगा यमुना स्नान के लिए जाती हो तो आप थक जाती हो, इसीलिए आप अपने घर पर ही स्नान क्यों नहीं करती हो? यह सुनकर सास कहने लगी कि बेटी, गंगा जमुना घर पर तो नहीं बहती है। तब उसने कहा कि हाँ माँ जी, घर पर ही बहती है, चलो मैं आपको दिखाती हूँ। ऐसा कहकर बहू अपनी सास को लेकर उस सातवें कोठे के पास आ गई और जब बहू ने सातवां कोठा खोलकर दिखाया तो उसमें शिव जी, पार्वती जी, गणेश जी, लक्ष्मी जी, पीपल पथवारी, कार्तिक के ठाकुर, राई दामोदर, तुलसी जी का बिड़वा और गंगा जमुना बह रही थी और तैतीस करोड़ देवी देवता वहां पर विराजमान थे। और वहीं एक चौकी पर एक लड़का बैठा हुआ माला जाप कर रहा था। माँ ने उसे देखकर पूछा कि बेटा तू कौन है? तब लड़का बोला कि माँ, मैं तेरा बेटा हूँ। तब ब्रह्माणी ने पूछा कि तू कहाँ से आया है? लड़के ने जवाब दिया कि मुझे कार्तिक देव ने भेजा है। तब माँ ने कहा कि बेटा, यह संसार कैसे मानेगा कि तू मेरा बेटा है?
फिर माँ ने कुछ विद्वान पंडितों से मदद मांगी। इस पर पंडितों ने कहा कि ऐसा करो, एक तरफ तुम्हारे बेटे बहू खड़े हो जाएंगे और दूसरी तरफ माँ खड़ी हो जाएगी। माँ ने चमड़े की अंगिया पहनी हुई हो और छाती में से दूध की धार निकलकर बेटे की दाढ़ी मूछ भीगे और पवन पानी से गठजोड़ा बंधे, तभी मानेंगे कि यह इसी माँ का बेटा है। उसने ऐसा ही किया। चमड़े की अंगिया फट गई और छाती में से दूध की धार निकलकर बेटे की दाढ़ी और मूछ को भिगो गई। पवन पानी से बेटे और बहू का गठजोड़ा बंध गया। यह सब देखकर ब्राह्मण और उसकी पत्नी का खुशी का ठिकाना नहीं रहा। साथ ही सब लोगों ने भी मान लिया कि यह ही बुढ़िया का बेटा है। तब से ब्राह्मण ब्राह्मणी और उनके बेटे बहू खुशी खुशी सुखपूर्वक रहने लगे। हे कार्तिक के ठाकुर, जैसे ब्राह्मण और ब्राह्मणी को बेटे बहू दिए हैं वैसे ही सबको देना। इस कहानी को कहने वाले, सुनने वाले और होंकार भरने वाले सब पर अपनी कृपा बनाकर रखना। बोलो कार्तिक के ठाकुर की जय, राई दामोदर की जय। अब आप सुनिए सीता माता की नितनेम की कहानी। सीता माता कार्तिक के पूरे मास में इस कहानी को कहा करती थी और भगवान श्री राम जी सुना करते थे। इस कहानी को पूरे Kartik maas में सुनने से घर में अन्न और धन के भंडारे भरे रहते हैं। एक दिन भगवान श्री राम जी को किसी काम से बाहर जाना पड़ गया तो सीता माता कहने लगी कि भगवान, मेरा तो बारह वर्ष का नित्य का नियम है, आप बाहर जाएंगे तो मैं अपनी कहानी किसे सुनाऊंगी। तब श्री राम जी ने कहा कि हे सीते, तुम ऐसा करना, बाहर कुएं की पाल पर जाकर बैठ जाना और वहां पर जो भी औरतें पानी भरने आएगी तुम अपनी कहानी उसे सुना देना। सीता माता ने ऐसा ही किया। प्रभु श्री राम जी के जाने के बाद सीता माता कुएं की पाल पर जाकर बैठ गई। थोड़ी ही देर में वहां पर एक स्त्री आई। उस स्त्री ने रेशम की जरी की साड़ी पहन के रखी थी और उसने सोने का घड़ा ले रखा था। सीता माता उसे देखकर कहती है कि बहन, मेरा बारह वर्ष का नितनेम सुन लो। पर वह स्त्री बोली कि बहन, मैं तुम्हारा नितनेम सुनूंगी तब तक तो मैं अपने घर पर पहुंच जाऊंगी और यदि मैं यहाँ पर नितनेम सुनने बैठी तो मुझे देर हो जाएगी और मेरी सास मुझसे लड़ेगी, मैं तुम्हारी कहानी नहीं सुन सकती। उसने ऐसा कहा और बिना कहानी सुने ही अपने घर पर चली गई। जब मैं अपने घर पर पहुंची तो उसकी रेशम की जरी की साड़ी फट गई और सोने का घड़ा मिट्टी के घड़े में बदल गया। जब उसकी सास ने देखा तो उसने पूछा कि बहू, तू ये किसका दोष अपने सिर पर लेकर आई है? तब बहू ने कहा कि माँ जी, मैंने कुछ नहीं किया। कुएं पर एक औरत बैठी थी, उसने कहानी सुनने के लिए कहा, लेकिन मैंने कहानी नहीं सुनी। मुझे लगता है उसी की वजह से मेरा ये हाल हुआ है। तब बहू की ऐसी बात सुनकर अगले दिन वही साड़ी और वही घड़ा लेकर उसकी सास कुएं की पाल पर गई।
सास को वहीं पर सीता माता बैठी मिली तो माता सीता ने कहा कि बहन, मेरी नित्य नियम की कहानी सुन लो। तब सास बोली कि बहन, एक बार तो छोड़, मैं तो चार बार तेरी कहानी सुनूँगी। फिर सीता माता कहानी कहने लगी कि राम आए, लक्ष्मण आए, देश के पुजारी आए, नित्य नेम का नेम लाए, आओ राम बैठो राम, तपी रसोई जीमो राम, माखन मिश्री खाओ राम, दूध बतासा पियो राम, सूत के पल का मोठो राम, शाल दुसाला पोठो राम, शाल दुसाला ओढ़ो राम, जब बोलूं जब राम ही राम, राम सवारे सबके काम, खाली घर भंडार भरेंगे, सबका बेड़ा पार करेंगे, श्री राम जय राम जय जय राम। सास बोली कि बहन, कहानी तो बहुत अच्छी लगी। कहानी सुनकर वह सास घर पर चली आई और उसकी साड़ी फिर से पहले के जैसी ही बन गई और मिट्टी का घड़ा फिर से सोने के घड़े में बदल गया। तब बहू कहने लगी कि सासू माँ, आपने ये सब कैसे किया? तब सास ने कहा कि बहू, तू तो दोष लगा के आई थी और अब मैं दोष उतार कर आ रही हूँ। बहू ने फिर से पूछा कि माँ जी, वह कुएं वाली स्त्री कौन है? तो सास बोली कि वो तो सीता माता थी, वो पुराने से नया कर देती है, खाली घर में भंडार भर देती है, वह लक्ष्मी जी का घर में वास करा देती है, आदमी की जो भी इच्छा हो उसे पूरा कर देती है। तब बहू बोली कि माँ जी, ऐसी बात है तो वह कहानी मुझे भी सुना दो। फिर सास बोली कि ठीक है, तुम भी सुनो। और सास ने कहानी कहनी शुरू की। राम आए लक्ष्मण आए, देश के पुजारी आए, नित्य नेम का नेम लाए, आओ राम बैठो राम, तपी रसोई जीमो राम, माखन मिश्री खाओ राम, दूध बताशा पियो राम, सूत के पल का मोठो राम, शाल दुसाला ओढ़ो राम, शाल दुशाला ओढ़ो राम, जब बोलूं जब राम ही राम, राम सवारे सबके काम, खाली घर भंडार भरेंगे, सबका बेड़ा पार करेंगे, श्री राम जय राम जय जय राम। कहानी सुनकर बहू बोली कि माँ जी, कहानी तो बहुत अच्छी है। तब सास ने कहा कि ठीक है, इस कहानी को अब से हम दोनों रोजाना ही कहा करेंगे। अब रोज का यह नियम बन गया। सास और बहू रोजाना सवेरे उठती, नहाती धोती, पूजा पाठ करती और फिर नित्य नेम की सीता माता की कहानी कहती। एक दिन उनके यहाँ पर एक पड़ोस की औरत आई और बोली कि बहन जी, मुझे जरा सी आँच देना तो। तब वह बोली कि बहन, अभी तक तो हमने आँच जलाई ही नहीं है। तब पड़ोसन ने कहा कि तुम लोग तो सुबह चार बजे से उठ जाती हो और तब से अब तक क्या करती हो?
तब वह बोली कि बहन, हम उठकर पूजा करते हैं और फिर सीता माता की नितनेम की कहानी कहते हैं। पड़ोसन ने उनकी बात सुनकर कहा कि सीता माता की कहानी कहने से तुम्हें क्या मिला? तब वे बोली कि हे बहन, इस कहानी को कहने से घर में भंडारे भर जाते हैं, सारे काम सिद्ध होते हैं, मन की इच्छा पूरी होती है। तब पड़ोसन कहने लगी कि बहन, ऐसी कहानी तो मुझे भी सुना दो। वह फिर बोली कि ठीक है, तुम भी कहानी सुनो। और इस तरह से सास ने पूरी कहानी पड़ोसन को कह सुनाई। कहानी सुनने के बाद पड़ोसन कहने लगी कि बहन, कहानी तो मुझे बहुत अच्छी लगी। अब वह पड़ोसन भी सीता माता की नित नेम की कहानी रोजाना कहने लगी। कहानी कहने से सीता माता ने पड़ोसन के भी भंडारे भर दिए। अब तो पूरे मोहल्ले में नितनेम की कथा चल पड़ी और हर किसी की मनोकामना पूरी होने लगी। हे सीता माता, जैसे आपने उनके भंडारे भरे हैं, वैसे ही आप हमारे भी भंडारे भरना। इस कहानी को कहने वाले, सुनने वाले और होकारा भरने वाले सबके भंडारे भर कर रखना। प्रेम से बोलिए सीता माता की जय। अब आप सुनिए कार्तिक माह में सुनी जाने वाली नित्य नियम की दूसरी कहानी। एक बार की बात है, एक गांव में एक लड़की अपनी माँ के साथ रहती थी। उसकी माँ हर रोज नित्य नियम की कथा कहती थी। एक दिन बेटी बोली कि माँ, मैं भी नित्य नियम की कहानी कहूँगी। तो उसकी माँ ने कहा कि बेटी, अब तो तू कहानी कह लेगी, लेकिन जब तेरी शादी होगी और तू ससुराल जाएगी तो वहाँ पर तेरी ये कथा कौन सुनेगा। लेकिन लड़की की जिद के आगे उसकी माँ की एक नहीं चली और वह भी नितनेम की कहानी कहने लग गई। धीरे धीरे समय बीता और जब वह विवाह योग्य हुई तो उसका विवाह कर दिया और विवाह करने के बाद वह ससुराल चली गई। ससुराल आने के बाद उसने अपना नित्य नियम जारी रखा। उसने एक एक करके सभी से कहा कि कोई मेरी नित्य नियम की कहानी सुन लो, लेकिन हर किसी ने कोई ना कोई बहाना बनाकर उसको टाल दिया। कोई भी उसकी नित्य नियम की कहानी नहीं सुनता था, जिसकी वजह से वह भूखी ही रह जाती। एक दिन उसने एक पड़ोसन से कहा कि बहन, मेरे नित्य नियम की कहानी सुन लो। तो उसकी पड़ोसन ने कहा कि ठीक है बहन, सुना दे। ऐसा कहकर उसकी पड़ोसन ने नित्य नियम की कहानी सुन ली और फिर कहानी सुनकर उस लड़की ने रोटी खाई। अब वह हर रोज पड़ोसन को अपनी नित्य नियम की कहानी सुनाती और उसके बाद ही खाना खाती। एक दिन उस लड़की की ननद ने उसकी सास से कहा कि माँ, यह पड़ोसन के कहने से तो खाना खा लेती है, लेकिन जब हम खाने को कहते हैं तब यह नहीं खाती। तब सास ने कहा कि ठीक है, जब पड़ोसन अपने घर पर आए तो उसे मना कर देना। फिर अगले दिन पड़ोसन जब आई तो ननद ने उसको घर पर आने और कहानी सुनने से मना कर दिया। पड़ोसन ने यह बात अपने घर पर जाकर अपने पति से कही तो उसका पति बोला कि जब उसकी सास मना करे तब तुम घर पर मत जाना, लेकिन अभी तुम उसके घर पर जाकर कहानी सुनती रहो। पड़ोसन ने ऐसा ही किया। वह अगले दिन फिर से कहानी सुनने आई। इस बार उसकी सास ने पड़ोसन से कहानी सुनने और घर पर आने के लिए मना कर दिया। तो पड़ोसन तो उसकी पड़ोसन तो लड़की की पड़ोसन ने घर पर आना बंद कर दिया। इस तरह से अब लड़की की कहानी फिर से कोई भी नहीं सुनता था और लड़की खाना नहीं खाती थी। फिर एक दिन उसके ससुर ने उसकी सास से पूछा कि बहू कैसी है? तब सास बोली कि बाकी सब तो ठीक है, काम कर लेती है, लेकिन वह तो खाना नहीं खाती है। तब ससुर ने कहा कि बड़े घर की बेटी है, शायद काम करने से थक जाती होगी, इसीलिए तुम उससे काम मत कराया करो। सास ने वैसा ही किया, अगले दिन से उसे काम कम कराया, लेकिन काम ना करने पर भी बहू कुछ नहीं खाती, जिससे कि धर्मराज जी सकते में पड़ गए कि ऐसा क्या हो रहा है जो मेरा आसन डोल रहा है। धर्मराज जी ने कहा कि धरती पर ऐसी कौन सी नगरी है जहाँ पर एक प्राणी भोजन नहीं कर रहा है, उसे बुलाकर यहाँ पर लेकर आओ। तब स्वर्ग से विमान आया तो उसे देखकर सास कहने लगी कि बहू मैं चलूँ तेरे साथ। तब बहू बोली कि माँ जी आपको तो बहुत काम था, लेकिन मेरी कहानी सुनने का ही समय नहीं था। फिर जिठानी बोली कि मैं चलूँगी तुम्हारे साथ। तब बहू बोली कि तुम्हें तो मालिक का खाना बनाना था। फिर ननद ने कहा कि तो मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ। तब लड़की बोली कि तुम्हें तो अपने खिलौनों से खेलने से ही फुर्सत नहीं है। अब पड़ोसन ने उससे कहा कि क्या मैं चलूँ तुम्हारे साथ? तब लड़की बोली कि हाँ तुम चलो मेरे साथ, क्योंकि तुमने ही मेरी कहानी सुनी थी। तब पड़ोसन अपने पति के पास गई तो उसका पति बोला कि तू तो बड़ी भाग्यशाली है जो जीते जी ही स्वर्ग में जा रही है। हे नित्य नियम बाबा, जैसा आपने उस लड़की को मोक्ष दिया है वैसे ही सबको देना। इस कहानी को कहने वाले, सुनने वाले और होकारा भरने वाले सब पर अपनी कृपा बनाकर रखना। प्रेम से बोलिए कार्तिक के ठाकुर की जय, राई दामोदर की जय, जय श्री हरि। बहुत समय पहले की बात है, किसी गांव में एक बुढ़िया रहती थी। उसके चार बेटे थे। बुढ़िया ने चार ही भैंसें पाल कर रखी थी। जब कार्तिक माह आया तो बुढ़िया ने अपनी चारों बहुओं को बुलाया और उनसे कहा और कहा कि मैं तो कार्तिक स्नान करने के लिए जा रही हूँ, तुम ऐसा करो चारों एक एक भैंस को रख लो, मैं जब कार्तिक स्नान करके वापस लौटूंगी तो देखूंगी कि किसने सबसे ज़्यादा घी बनाकर रखा है।
ऐसा कहकर और चारों बहुओं को एक एक भैंस देकर बुढ़िया माई कार्तिक स्नान करने के लिए चली गई। उन चारों बहुओं में से सबसे छोटी बहू बुढ़िया की बहुत लाडली थी। बुढ़िया के जाने के बाद तीनों बड़ी बहुओं ने सोचा कि छोटी बहू को नीचा दिखाने का यही मौका है। छोटी बहू को कुछ भी काम करना नहीं आता है। छोटी बहू ना तो दही जमाना जानती थी और ना ही उसे घी निकालना आता था। तीनों बड़ी बहुओं ने जानबूझकर उसे कुछ भी नहीं बताया, जिससे कि उसे अपनी सास से डांट खानी पड़े। तीनों जेठानियां घी बनाने में जुट गई, लेकिन छोटी बहू को कुछ नहीं आता था तो वह सारा दूध और दही पीपल पथवारी में गिरा देती थी। छोटी बहू बहुत सीधी थी और मन से बहुत भोली थी। महीना पूरा होने पर आया, उसकी तीनों जेठानियों ने एक एक डब्बा घी का भरकर रख लिया, लेकिन छोटी बहू ने जरा सा भी घी नहीं निकाला था। बुढ़िया के आने का समय हो गया। अपनी सास के आने की खबर सुनकर छोटी बहू पथवारी माता से कहती है कि हे माता, अब मैं क्या करूं? मैंने तो सारा दूध और सारा दही यहाँ पर ही गिराया है। अब मेरी सास मुझे घी के लिए पूछेगी तो मैं क्या कहूँगी? उसकी बात सुनकर पथवारी माता बोली कि छोटी बहू, तुम ऐसा करो, तुम ये चार कंकड़ ले जाओ और चार खाली डिब्बों में एक एक कर कर रख देना। ऐसा करने से चारों डब्बे घी से भर जाएंगे। छोटी बहू ने पथवारी माता के कहे अनुसार ही किया। उसके पास अब चार डब्बे घी के हो गए। जब बुढ़िया कार्तिक स्नान करके वापस अपने घर पर आई तो आते ही उसने अपनी चारों बहुओं को बुलाया और बुलाकर कहा कि लाओ अपना अपना घी दिखाओ कि किसने कितना घी बनाया है। तब तीनों जेठानियां अपने अपने घी का डब्बा लेकर आ गई और मन ही मन खुश होने लगी कि अब छोटी बहू को सास से डांट पड़ेगी। फिर छोटी बहू आई तो उसके साथ में चार डब्बे घी के थे। तीनों बहुओं ने जब ये देखा तो हैरान हो गई कि इसे तो दही बिलोना भी नहीं आता है, तो इसने घी कहाँ से बनाया। वे सब अपनी सास से कहने लगी कि माँ जी, जरूर इसके पति ने यह घी खरीदा है। सास के पूछने पर छोटी बहू ने बताया कि माँ जी, मुझे तो कुछ भी नहीं आता था और मेरे बार बार पूछने पर भी किसी ने मुझे कुछ भी नहीं बताया। सास के पूछने पर छोटी बहू ने कहा कि माँ जी, मुझे तो कुछ भी नहीं आता था और मेरे बार बार पूछने पर भी किसी ने मुझे कुछ भी नहीं बताया कि किस तरह से दही बिलोते हैं और किस तरह से घी बनाते हैं। मैं तो सारा दूध और सारे दही को पीपल पथवारी में सींच देती थी। मैं तो सारा दूध पीपल में सींच देती थी और दही पथवारी पर चढ़ा देती थी। यह तो पथवारी माता की कृपा का प्रभाव है, उन्होंने ही मुझे यह सब घी दिया है। ऐसा कहकर छोटी बहू ने अपनी सास को सारी बात कह सुनाई।
छोटी बहू की बातें सुनकर सारी बहुओं ने कहा कि अगर पथवारी माता को सींचने का इतना अधिक पुण्य मिलता है तो हम भी अगले साल से पथवारी माता को सींचेंगे और कार्तिक स्नान भी अवश्य ही करेंगे। हे पथवारी माता, जैसी आपने छोटी बहू की सुनी है वैसी ही हम सब की सुनना। कहानी को कहने वाले, सुनने वाले और होकारा भरने वाले सब पर अपनी कृपा बनाकर रखना। प्रेम से बोलिए पथवारी माता की जय, पीपल देव की जय, कार्तिक के ठाकुर की जय, जय श्री कृष्णा। किसी गांव में एक बुढ़िया रहती थी, वह कार्तिक का व्रत रखा करती। उसके व्रत खोलने के समय भगवान श्री कृष्ण आते और एक कटोरा खिचड़ी का रखकर चले जाते। बुढ़िया के पड़ोस में एक औरत रहती थी। वह औरत उस बुढ़िया माई को देखकर ईर्ष्या करती कि इस बुढ़िया का कोई भी नहीं है, फिर भी इसको रोजाना ही खाने के लिए खिचड़ी मिल जाती है। एक दिन कार्तिक के महीने का स्नान करने के लिए बुढ़िया माई गंगा जी गई हुई थी। पीछे से कृष्ण भगवान आए और उसका खिचड़ी का कटोरा उसके घर पर रखकर चले गए। पड़ोसन ने जब खिचड़ी का कटोरा रखा हुआ देखा और देखा कि बुढ़िया नहीं है, तब उस पड़ोसन ने कटोरे को उठाया और घर के पीछे की तरफ उसको फेंक आई। कार्तिक स्नान के बाद जब बुढ़िया घर पर आई तो उसे खिचड़ी का कटोरा नहीं मिला और बुढ़िया माई इस तरह से भूखी रह गई। बार बार वह एक ही बात कहती कि कहाँ गई मेरी खिचड़ी और कहाँ गया मेरा खिचड़ी का कटोरा। दूसरी ओर पड़ोसन ने जहाँ पर खिचड़ी गिराई थी वहाँ पर एक पौधा उगाया। उस पौधे में दो फूल खिल गए। एक बार राजा उस ओर से निकल रहा था तो राजा की नज़र उन दोनों फूलों पर पड़ी और राजा उन दोनों फूलों को तोड़कर अपने घर पर ले आया। घर पर आने पर उसने वह फूल रानी को दे दिए। उन फूलों को जब रानी ने सूंघा तो रानी गर्भवती हो गई। कुछ समय के बाद रानी ने दो पुत्रों को जन्म दिया। राजा के दोनों पुत्र धीरे धीरे बड़े होते गए, लेकिन वो दोनों ही किसी से कुछ भी नहीं बोलते थे। लेकिन जब वे दोनों शिकार पर जाते तब रास्ते में उन्हें वही बुढ़िया मिलती जो अभी भी यही कहती रहती थी कि कहाँ गई मेरी खिचड़ी और कहाँ गया मेरा कटोरा। बुढ़िया की बात सुनकर वह दोनों कहते कि हम हैं तेरी खिचड़ी और हम हैं तेरा कटोरा। हर बार जब भी वे दोनों शिकार पर जाते तो बुढ़िया यही बात कहती और वो दोनों भी वही उत्तर देते। एक बार राजा के कानों में यह बात पड़ गई। राजा को बहुत आश्चर्य हुआ कि दोनों लड़के किसी से नहीं बोलते तो ये दोनों उस बुढ़िया माई से कैसे बात करते हैं। राजा ने बुढ़िया को राजमहल में बुलवाया और कहा कि बुढ़िया माई, हम में से तो ये दोनों किसी से नहीं बोलते, लेकिन तुमसे ये दोनों कैसे बातें करते हैं। तब बुढ़िया ने कहा कि महाराज, मुझे नहीं पता ये दोनों मुझसे कैसे बोल लेते हैं। मैं तो कार्तिक का व्रत रखती थी और कार्तिक स्नान करती थी और प्रतिदिन ही कृष्ण भगवान मुझे खिचड़ी का एक कटोरा देकर जाते थे।
एक दिन मैं स्नान करके वापस आई तो मुझे मेरी खिचड़ी नहीं मिली। तब से ही मैं कहने लगी हूँ कि कहाँ गई मेरी खिचड़ी और कहाँ गया मेरा कटोरा। इतना कहकर बुढ़िया चुपचाप खड़ी हो गई। तब दोनों लड़के बोले कि बुढ़िया माई, तुम्हारी पड़ोसन ने तुम्हारी खिचड़ी फेंक दी थी तो उसके दो फूल बन गए थे और उन दोनों फूलों को राजा तोड़कर महल में ले आया और रानी ने जब उन फूलों को सूंघा तो हम दोनों लड़कों का जन्म हुआ। हम दोनों को भगवान ने तुम्हारे लिए ही भेजा है। राजा ने सारी बात सुनी और फिर बुढ़िया माई को अपने महल में रहने के लिए आग्रह किया और फिर तब से बुढ़िया माई राजा के महल में ही रहने लग गई। हे कार्तिक के महाराज, जैसे आपने बुढ़िया माई की सुनी है वैसी ही सभी की सुनना। इस कहानी को कहने वाले, सुनने वाले और होकारा भरने वाले सब पर अपनी कृपा बनाकर रखना। बोलो कार्तिक के ठाकुर की जय। एक गांव में एक बुढ़िया माई रहती थी। बुढ़िया माई भगवान विष्णु की पक्की भक्त थी। रोज मंदिर जाती, पूजा करती और तुलसी जी की सेवा करती। तुलसी जी को जल से सींचती, परिक्रमा करती, कथा पढ़ती और आरती करती। यह बूढ़ी माई के रोज का नियम था। नियम से नहाती थी। कार्तिक का महीना आया तो बूढ़ी माई सुबह सवेरे उठकर मंदिर में जाती, वहां पर पूजा करती, kartikmahatmya पढ़ती, तुलसी जी की सेवा करती और वह बूढ़ी माई तुलसी जी के पौधे को सींचा करती। बूढ़ी माई तुलसी जी को सींच कर कहती, तुलसी माता सबकी दाता, मैं तेरा बिडला सींचू, तू मेरा कर निस्तारा। तुलसी माता अड़ुआ दे लड़ुआ दे, पीताम्बर की धोती दे, मीठे मीठे ग्रास दे, वैकुंठ का वास दे, चटक की चाल दे, पटक की मौत दे, चंदन का काठ दे, झालर की झनकार दे, साई का राज दे, दाल भात का जीवन दे। हे तुलसी माता एकादशी की मौत दे और श्री कृष्ण का कांधा दे। बुढ़िया माई ऐसा कहकर तुलसी जी को सींचकर अपने घर पर चली जाती। बुढ़िया माई की बात सुनकर तुलसी माता सोच में पड़ जाती और इसी तरह से तुलसी माई दिनों दिन सूखने लगी। एक बार भगवान श्री कृष्ण तुलसी जी के पास ही से जा रहे थे, तब भगवान श्री कृष्ण ने तुलसी जी से पूछा कि हे तुलसी, क्या बात है, तुम इस तरह से दुबली क्यों हो रही हो? तब तुलसी जी ने कहा कि हे प्रभु, मेरे मन की ना पूछो। तब श्री कृष्ण बोले कि हे तुलसी, मैं नहीं पूछूंगा तो कौन पूछेगा? इस पर तुलसी माँ बोली कि क्या बताऊं भगवान, एक बुढ़िया माई मेरे पास रोज आती है और कहती है कि तुलसी माता सबकी दाता, मैं तेरा बिडला सींचू, तू मेरा कर निस्तारा। तुलसी माता अड़ुआ दे लड़ुआ दे, पीताम्बर की धोती दे, मीठे मीठे ग्रास दे, वैकुंठ का वास दे, चटक की चाल दे, पटक की मौत दे, चंदन का काठ दे, झालर की झनकार दे, दाल भात का जीवन दे और तुलसी माता एकादशी के दिन मौत दे और श्री कृष्ण का कांधा दे।
हे कन्हैया, अब आप बताओ, मैं उसको सब कुछ दे दूं, लेकिन आपका कांधा कहाँ से दूंगी? इस पर भगवान श्री कृष्ण बोले कि हे तुलसे, तुम चिंता मत करो और बुढ़िया माई को आशीर्वाद दे दो। ऐसा कहकर भगवान श्री कृष्ण चले गए और तुलसी माई प्रसन्न हो गई। अब अगले दिन जब बुढ़िया माई आई तो उसने तुलसी जी में जल डाला, परिक्रमा की, दीप जलाया और फिर कथा पढ़ी, आरती की और अंत में तुलसी माई से हाथ जोड़कर प्रार्थना करने लगी और वही सब बातें तुलसी माई से फिर से कही। जब उसने तुलसी माई से सारी बातें कही तो आज तुलसी माई ने बुढ़िया माँ को आशीर्वाद दे दिया और फिर बुढ़िया माई अपने घर को चली गई। थोड़े ही दिन में बुढ़िया माई की मृत्यु हो गई। मृत्यु के समय जब सब उसे अंतिम संस्कार के लिए ले जाने लगे तो उसे उठाने पर वह उठती ही नहीं थी। बुढ़िया माई का शरीर इतना भारी हो गया, सब लोग कहने लगे कि यह पाप घाट की माला लिए फिरती थी जिसकी वजह से इतनी भारी हो गई है। तभी वहां पर भगवान श्री कृष्ण जी ब्राह्मण का वेश धारण करके आ गए और वहां पर खड़े लोगों से कहने लगे कि क्या हुआ भाई, यहाँ पर इतनी भीड़ क्यों है? तब उनमें से एक आदमी ने बताया कि यह बुढ़िया माई बड़ी धर्मात्मा बनती थी, लेकिन यह तो पापिन निकली, इसका शरीर उठ ही नहीं रहा है। तब श्री कृष्ण बोले कि भाइयों, मैं एक बार कोशिश करके देखता हूँ। इस पर लोगों ने कहा कि तुम भी अपने मन की निकाल लो। तब भगवान श्री कृष्ण जी बुढ़िया माई के पास गए और उसके कानों में कहने लगे कि बुढ़िया माई, तू बिड़वा सींच मेरा, मैं करूँ निस्तारा तेरा। बुढ़िया माई अडुआ ले, लड़वा ले, पीताम्बर की धोती ले, मीठा मीठा भात ले, वैकुंठ का वास ले, चटक की चाल ले, पटक की मोत ले, चंदन का काठ ले, झालर की झनकार ले, दाल भात का भोजन ले, एकादशी की मोत ले और ले अंत में श्री कृष्ण का कांधा भी ले। इतना सुनते ही बुढ़िया माई हल्की हो गई और इसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने खुद बुढ़िया माई को कांधा देकर उसको मुक्ति प्रदान की। हे तुलसी माई, आपने जैसी उस बुढ़िया माई को मुक्ति दी है वैसी ही सबको देना। हे तुलसा माई, इस कहानी को कहने वाले, सुनने वाले और होंकारा भरने वाले सब पर अपनी कृपा बनाकर रखना। जय तुलसा माई, जय श्री हरिप्रिया। एक बार की बात है, किसी गांव में एक गुजरी और उसकी बहू रहा करती थी। गुजरी का बेटा विदेश में कमाने के लिए गया हुआ था। एक दिन गुजरी ने अपनी बहू से कहा कि बहू, ऐसा कर, तू शहर जाकर दूध और दही बेचा। सास के कहने पर बहू दूध और दही बेचने गई। जब बहू दूध बेचने के लिए शहर जा रही थी तो उसने देखा कि रास्ते में कुछ औरतें पीपल के पास बैठी हुई है। तो बहू ने उनसे पूछा कि तुम सब यह क्या कर रही हो? तो औरत बोली कि बहन, कार्तिक का मास चल रहा है और हम सब लोग यहाँ पर पीपल पथवारी को सींचने के लिए आती है। तो उस बहू ने पूछा कि ऐसा करने से क्या होता है? तब औरतों ने जवाब दिया कि पीपल और पथवारी को सींचने से अन्न और धन मिलता है, वर्षों का बिछड़ा हुआ पति मिलता है, पुत्र पौत्र मिलते हैं, तुम जो चाहो वो सब मिलता है। तो उस गुजरी ने कहा कि तुम लोग पानी से सींच रही हो, मैं तो दूध और दही से सींचूंगी। और फिर गुजरी की बहू जो दूध और दही घर से बेचने के लिए लेकर आई थी, उस दूध और दही से पीपल पथवारी को सींचती है। फिर वह घर पर आ जाती है। इसी तरह से धीरे धीरे दिन बीतने लगते हैं। बहू रोजाना घर से दूध और दही लेकर आती, परंतु पीपल और पथवारी को सींचती, शहर में जाकर दूध और दही नहीं बेचती। इस तरह से धीरे धीरे कुछ दिन बीते। तब एक दिन उसकी सास कहती है कि बहू, तू रोजाना दूध और दही बेच कर आती है, उनके पैसे कब ला कर देगी? तब बहू बोली कि माँ जी, जब कार्तिक का महीना पूरा हो जाएगा तब मैं आपको पैसे ला कर दूंगी। फिर धीरे धीरे कार्तिक का महीना पूरा हो गया और जब कार्तिक मास की पूर्णिमा आई तो पूर्णिमा के दिन गुजरी की बहू पीपल और पथवारी के पास धरना देकर बैठ गई। कुछ देर तक वह वहीं बैठी रही। सभी महिलाएं आई, पूजा करके वापस चली गई, परंतु शाम हो गई, गुजरी वहां से जाने का नाम ही नहीं ले रही थी। तब पीपल पथवारी ने पूछा कि तुम यहाँ पर क्यों बैठी हो? तब गुजरी की बहू बोली कि मेरी सास दूध और दही के पैसे मांगेगी तो मैं क्या करूँगी? तो पीपल पथवारी ने कहा कि मेरे पास पैसे तो नहीं है, ये भाठे, डंडे, पत्ते और सूखी लकड़ियाँ है, तुम ऐसा करो इन्हें ले जाओ और ले जाकर अपनी गुल्लक में रख देना। बहू ने पीपल पथवारी के कहे अनुसार ही किया। उन लकड़ी, डंडे और पत्तों को लेकर घर पर आ गई और घर पर लाकर अपनी तिजोरी में रख दिया। जब सास ने पूछा कि क्या आज तुम पैसे लेकर आई हो, तो बहू ने कहा कि हाँ माँ जी, पैसे मैंने तिजोरी में रख दिए हैं। फिर सास तिजोरी के पास गई और उसे खोलकर देखा तो सास देखती ही रह गई, क्योंकि उसकी तिजोरी में हीरे और मोती जगमगा रहे थे, पत्तों का धन हो गया था। सास बोली कि बहू, तुम इतना पैसा कहाँ से लेकर आई हो, क्योंकि दूध और दही के बेचने से तो इतना पैसा नहीं बनता है। तब बहू ने तिजोरी के पास आकर देखा तो पूरी तिजोरी धन से भरी पड़ी है। तब गुजरी की बहू ने कहा कि सासू माँ, मैंने तो एक महीना दूध और दही से पीपल पथवारी को सींचा था और मैंने उन्हीं से धन मांगा था, तो पीपल पथवारी ने मुझे पत्थर, डंडे और सूखी लकड़ियाँ दिए थे और कहा था कि इनको ले जाकर अपने घर पर तिजोरी में रख देना। सासू माँ, मैंने तो वहीं सब रखे थे और वे सब ही अब हीरे मोती हो गए हैं। तब सास ने कहा कि ऐसी बात है तो अब की बार मैं भी पीपल और पथवारी सींचूंगी। धीरे धीरे दिन बीतने लगे और अगली साल जब कार्तिक का माह आया तो गुजरी दूध और दही लेकर घर से निकलती और सोचती कि इस पीपल पथवारी में इतना दूध और दही क्यों बर्बाद करना। ऐसा सोचकर वह दूध और दही को तो बेच आती और हांडी धोकर उस पीपल पथवारी में सींच आती और घर आकर अपनी बहू से कहती कि बहू, मैं पीपल पथवारी को सींच कर आ गई हूँ। फिर जब धीरे धीरे पूरा माह बीत गया तो पूर्णिमा की तिथि आई। तब बहू से सास ने कहा कि बहू, अब तू मुझसे पैसे मांग। तो बहू ने कहा कि माँ जी, कभी बहू ने सास से हिसाब मांगा है क्या? ऐसा करूँगी तो मुझे पाप लगेगा। परंतु उसकी सास जिद पर अड़ गई। तब बहू ने कहा, ठीक है माँ जी, आप मुझे दूध और दही के पैसे लाकर देना। तब सासू महीने के अंत में पूर्णिमा के दिन पीपल और पथवारी के पास जाकर धरना देकर बैठ गई। तो पीपल और पथवारी ने उसे भी डंडे, पत्ते और भाठे दे दिए और कहा कि इनको ले जाकर तिजोरी में रख देना। सास ने वैसा ही किया और फिर बहुत खुश हुई और फिर बहू से कहने लगी कि बहू, अब तुम जाओ और जाकर तिजोरी को खोल कर देखो, उसमें हीरे और मोती भरे होंगे। फिर बहू ने जब जाकर तिजोरी को खोला तो क्या देखती है कि उसमें कीड़े मकोड़े और कचरा भरा पड़ा है। बहू ने सास से कहा कि माँ जी, है सब क्या है? तो सास ने तिजोरी को देखा और कहा कि बहू, पीपल पथवारी ने तुझे तो अन्न धन और सोना चांदी दिया है, लेकिन मुझे कीड़े मकोड़े दिए हैं। पीपल पथवारी ने ऐसा क्यों किया है? तब बहू बोली कि माँ जी, मैं तो निस्वार्थ भाव से पीपल और पथवारी को सींचती थी, लेकिन आपने धन के लिए पीपल और पथवारी को सींचा है, इसीलिए आपके साथ ऐसा हुआ है। हे पीपल भगवान, हे पथवारी माता, जैसा आप बहू पर प्रसन्न हुए हैं वैसे ही सब पर प्रसन्न रहना, और जैसी आप सासू को आई है वैसी किसी को नहीं आना। इस कहानी को कहने वाले, सुनने वाले और होकारा भरने वाले सबके भंडारे बहू की तरह ही भर कर रखना। जय पीपल देव, जय पथवारी माता।